दोस्तों, आज की कहानी है सास बहू मधुर सबधो का आगाज। दोस्तों, कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए, ताकि आपके पास पहुंचे हर रोज नया वीडियो। माँ जयोत्सना कह रही थी कि दिवाली की तैयारी करने वहाँ यहाँ आएगी, उसे भी परिवार के साथ मिल जाएगा और आपका काम में मदद हो जाएगी। मनन बोला, तुम्हें तो हाँ क्यों बोला, उसे क्या पता दिवाली की तैयारी और पूजा विधान के बारे में। नाजार होते हुए सुधा जी बोली, तुम कैसी बातें करती हो सुधा, वो क्या छोटी बच्ची है जो उसे पता नहीं होगा। अखबार से नजर हटाकर सुधा जी को देखते हुए सुदेशु जी बोली, बच्ची तो नहीं है पर अनाथ है। ऐसा कहते हुए लगा जैसे सुधा जी अंदर से बहुत दुखी हैं। जयोत्सना और मनन दोनों एक ही ऑफिस में काम करते थे। दोनों को आचार विचार बहुत मिलते थे, इसलिए दोनों की दोस्ती जल्दी हो गई और उतनी जल्दी दोनों एक दूसरे को दिल दे बैठे। चार महीने बाद उनकी शादी थी। न चाहते इकलौते बेटे के प्यार में सुधा जी दोनों की शादी करने के लिए तैयार हो गई भी, पर मन से वह जयोत्सना को अपना नहीं पाई, क्योंकि जयोत्सना अनाथ थी। सुधा जी की सोच थी जिसके माँ बाप नहीं उसे कहाँ संस्कार और रीति रिवाजों की समझ होगी, और जिसका कोई संग संबंधी नहीं वो क्या समझे अपना और अपनों का सुख दुख। दिवाली से दो दिन पहले अपने कहे अनुसार जयोत्सना मनन के घर आ गई। उसने घर की साफ सफाई में कोई कसर नहीं छोड़ी। सुधा जी द्वारा लोगों को देने वाले गिफ्टों को अच्छे से रैप किया, घर पर ही मिठाइयाँ बनाई, रात का खाना बनाया, सबको प्यार से परोसा। सुधा जी को जयोत्सना के आने से बहुत राहत मिली। साथ ही वो जयोत्सना के काम को ध्यान से देख रही थी। उन्हें दिल से जयोत्सना में एक सुंदर गृहिणी के सारे गुण नजर आ रहे थे, पर दिमाग इस बात को नकारा रहा था। रात ज़्यादा होने के कारण मनन ने उसे वहीं रहने के लिए मना लिया। छोटी दिवाली के दिन उसने सभी बच्चे काम निपटा लिए। मम्मी जी हम थोड़ी देर में आते, कहते हुए मनन के साथ चली गई। जब जयोत्सना लौटी तो उसके हाथ में ढेरों बैग थे, पूरा बाजार उठा लाए क्या। जयोत्सना और मनन के हाथों में ढेरों बैग देकर सुधा जी बोली, मम्मी जी इनमें पटाखे, खिलौने, मिठाई और कुछ कपड़े। सकते हुए जयोत्सना बोली, किसके लिए लाई हो? अनाथ आश्रम के बच्चों के लिए। जब से नौकरी करने लगी हूँ वहाँ के बच्चों को हर दिवाली ये उपहार देती हूँ। उस समय उनके चेहरे पर जो खुशी होती है वह बताई नहीं जा सकती। ऐसा कहते हुए जयोत्सना के होठों पर मासूम सी मुस्कान आ गई। मम्मी जी मैं जब छोटी थी और लोग आकर हमें मिठाई खिलौने देते थे, उस खुशी को मैं आज भी महसूस कर सकती।
हूँ। तभी मैंने सोच लिया था कि मैं कभी इस काबिल बनी तो अपने जैसे अनाथ बच्चों के चेहरे पर खुशी लाने की कोशिश जरूर करूँगी। मम्मी आप भी जल्दी तैयार हो जाओ, देर हो जाएगी, मनन बोला। सुधा जी का मन तो नहीं था, लेकिन मनन, ज्योत्सना और सुदेशु जी के बहुत आग्रह करने पर सुधा जी को जाना पड़ा। ज्योत्सना वहाँ बच्चों को नए कपड़े, पटाखे और मिठाई बांट रही थी। बच्चों को देने के बाद ज्योत्सना ने वहाँ काम करने वाले कर्मचारियों को भी मिठाई खिलाई। खिलौने और मिठाई पाकर बच्चों के चेहरे पर जो खुशी झलक रही थी वह सुधा जी के मन को असीम सुकून दे रही थी। आज से पहले सुधा जी ने कभी इतनी खुशी और आत्म संतुष्टि महसूस नहीं की थी। उन्होंने भी मन ही मन अब से नई तरह से दिवाली मनाने का आगाज कर दिया था। जो गैरों को इतना प्यार दे सकती है वह अपनों को कितना प्यार देगी। ज्योत्सना को देख अनायास ही सुधा जी के मन में विचार आया। सुधा जी को ज्योत्सना का निर्मल मन दिखाई देने लगा। इस बार उनके दिल के साथ दिमाग ने भी इस बात पर अपनी मोहर लगा दी। रात बहुत हो गई थी, इसलिए तीनों ज्योत्सना को उसके घर छोड़कर अपने घर आ गए। दीपावली की शाम ज्योत्सना लाल बनारसी साड़ी में सजी बहुत सुंदर लग रही थी। उसे हंसते मुस्कुराते दरवाजे से आता देख सुधा जी को लगा जैसे लक्ष्मी घर में प्रवेश कर रही हो और घर का हर कोना उसके बढ़ते कदमों के साथ दूधिया रोशनी से नहा रहा हो। आज दीपावली के शुभ मुहूर्त के साथ साथ सास बहू के मधुर शब्दों का भी आगाज हो गया।